हलो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चानल पर दोस्तों आठ में ले आई हूँ बैगन की चटपटी फ्राइ रेस्पी यह आपको बहुत पसंद आएगी तो आप लोग ट्राइ जरूर कीजिए तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यह देखिए जिसके लि लिए हैं अब इसको इस तरह से कट कर लीजिए अब हम इसका मसाला देखेंगे मसाला में यहां एक चमच बेसन आधा चमच हल्दी आधा चमच लाल मिज पॉडर स्वाद अनुसार नमक आधा चमच अमजूर पॉडर और एक मैगी मसाला का छोटा पैक लिए हैं सभी मसाले जाए से मिला देगे हैं अगर आप में पास आमचोर पॉडर नहीं है तो आप फेने शाँ हां निमु का रस यूज मेहें डाल देंगे और इस मेंस सभी मसाले को पूंहीं तरफ हम अची तरफ से देख लिए लिए कि आ है तुसरी मिलकर तयार हो गया है हमने जो बाएगण कट करके लिए इस उसे हम दो कर कोच लिए है और एक एक बैगन को लेंगे अपने हाथों से दबा दबा कर मसाले में इस तरह से कूट कर लेंगे तो बैगन में मसाले हम अच्छी तरह से लगा दिये हैं इसी प्रोसेस से हम साड़े बैगन में मसाला को अच्छी तरह से लगा लेंगे तो हम सारे पैगन को मसाला लगा कर तयार कर लिए है तो हम गैस पे रखेंगे एक तबा तबा पर डालेंगे दो चमस सरसो का तेल आप जो भी कुकिंग वाइल यूज करते हैं आप उसी को ले लिजी तेल को हम अच्छी तरह से घर्म करेंगे और चारो तरप तबा में भैला देंगे और फिर इसमें हमने जो मैं साला लगा कर रखे थे बैगन को एक दो हम दाल देंगे एक एक करके और इसे ढख के छोड़ देंगे तीस सकेंड के लिए कैस को हम लो टू मीडियम रखे हैं तो आप हम इसे पलट लेंगे इस पलटने में थोड़ा सा परेसानी होता है तो आप सापतहानी से इसे पलट लेजिए तो यह देखें नीचे कितने अच्छे से फ्राइब हुआ है बैगन इसे हम चेक करके देखें नीचे भी फ्राइब हो गया है इसे भी हम पलट लेंगे अब तो दोनों बैगन फ्राइब बनकर तयार हो गया है अब हम इसे निकाल लेंगे उसी तबा पर हम दो चमस तेल और डालेंगे तेल गर्म हो गया है फिर सेम वही प्रोसेस से हम दो बैगन और डाल देंगे इसे भी वैसे ही धक के छोड़ेंगे प्राइब होने के लिए तो हम धकन हटा देंगे और इसे भी हम पलट लेंगे अब तो इसे भी हम पलट लिए हैं हम देखते हैं तो देखिए नीचे भी फ्राइब हो गया है इसे हम तीस सकेंड के लिए और छोड़ दिये हैं दोस्तों यह बहुत ही चटपटी रेस्पी है बहुत पसंद करेंगे तो आप लोग ट्राइ जरूर कीजिए अब हम इसे निकाल लेंगे तो यह देखिए हमने ठेट सारा वैगन फ्राइ को बना कर तयार कर लिए हैं अब हम इसे सर्व करेंगे दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब सेयर कॉमेंट हमें जरूर कीजिए थांक्यू मिलते हैं नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई